बीती रात नूंह हिंसा के आरोपी के ठिकाने पर दबिश देने पहुँची तावड़ू सीआईए टीम पर गोली चलाने का मामला सामने आया है। जवाबी कार्रवाई में एक आरोपी के पैर में लगी गोली, जिसे घायल अवस्था में मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। बता दें, गत 31 जुलाई शोभा यात्रा के दौरान हुई सांप्रदायिक हिंसा मामले में दो आरोपियों की नूंह मार्ग पर शीलको पहाड़ में छिपे होने की सूचना देर रात को तावड़ू सीआईए को मिली थी। आरोपियों के ठिकानों पर पुलिस दबिश देने पहुँची तो बदमाशों ने फायरिंग कर दी। जानकारी के मुताबिक पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई की और इस दौरान एक आरोपी मुनफैद पुत्र जैकम निवासी गाँव ग्वारका के दाहिने पैर में गोली लगी है। वहीं सैकुल को पुलिस ने काबू कर लिया। घायल को नूंह राजकीय शहीद हसन खां मेवाती मेडिकल कॉलेज नलहड़ में भर्ती कराया गया है। मामले में पुलिस की ओर से अभी कोई अधिकारी बयान नहीं आया है। प्रेस नोट जारी कर नूंह पुलिस ने यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि एक देसी कट्टा, एक जिंदा रौंद एवं बाइक बरामद की गई है। नलहड़ मेडिकल कॉलेज में भी पूरी सुरक्षा लगाई गई है। सीआईए तावड़ू एसएचओ संदीप मोर और सदर तावड़ू थाना प्रभारी हुकम सिंह भी घायल को देखने अस्पताल पहुँचे। सब इंस्पेक्टर सतीश कुमार को घायल मुनफैद की सुरक्षा में कई हथियारों से लैस जवानों के साथ लगाया हुआ है।